हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हम स्टार्ट करते हैं टेंथ क्लास का सिक्स चैप्टर LIFE PROCESS, जो कि बायो का है। तो देख लेते हैं इसके कुछ points. All living things perform certain life process like growth, excretion, respiration, circulation. कि हम जितने भी लिविंग थिंग्स होते हैं वो एक प्रोसेस को फॉलो करते हैं या परफॉर्म करते हैं, जैसे कि कौन कौन सी ग्रोथ होगी, रेस्पिरेशन होगी, एक्सक्रीशन होगी, सर्कुलेशन होगी। All the process like respiration, digestion, which together keep the living organism alive and perform the job of body maintain are called life process. जितनी भी ये प्रोसेस होती है, रेस्पिरेशन, डाइजेशन, ये एक साथ लिविंग ऑर्गेनिज्म में परफॉर्म करती है और हमारी बॉडी को मेंटेन रखती है, जिसको हम LIFE PROCESS बोलते हैं। LIFE PROCESS के पार्ट देख लेते हैं हम, वही हो गया ग्रोथ, डाइजेशन, रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन और एक्सक्रीशन। इसमें एक मेन पॉइंट आता है न्यूट्रिशन। इसमें एक मेन पॉइंट आता है nutrition, the whole process by which an organism obtain its food. जो हम अपने फूड से ऑब्टेन करते हैं, प्राप्त करते हैं, उसको हम न्यूट्रिशन बोलते हैं। तो ये न्यूट्रिशन इन प्लांट, प्लांट में कैसा होता है, इसके टू पार्ट होते हैं, और इन एनिमल, एनिमल में कैसे होता है। जो प्लांट में होता है वो ऑटोट्रॉप्स होता है और जो एनिमल में होता है वो हेटरोट्रॉप्स होते हैं। ऑटोट्रॉप्स क्या होते हैं, can make their own food, जो अपना भोजन खुद बनाते हो। और हेटरोट्रॉप्स क्या होते हैं, जो डिपेंड ऑन प्लांट और other animal for their food, जो अपने फूड के लिए, अपने भोजन के लिए दूसरों पे डिपेंड रहते हो, प्लांट पे, एनिमल पे, उसको हम हेटरोट्रॉप्स बोलते हैं। Modes of nutrition next point है हमारा। इसके भी टू पार्ट्स हैं, ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक। तो ऑटोट्रॉफिक क्या होता है हम देख लेते हैं। Kind of nutrition in which inorganic material like C O two, जो न्यूट्रिशन हम ऑर्गेनिक मटेरियल से बनाते हैं जैसे C O two, water etcetera, utilize prepare organic, जो यूटिलाइज अपने आप में यूटिलाइज कर लेता है, ख़त्म कर लेता है या भाप लेता है अपने अंदर और प्रिपेयर करता है एक ऑर्गेनिक फूड को किसी भी प्रोसेस के साथ या फिर फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के साथ, by the process of photosynthesis, उसको हम हेटरोट्रॉप्स बोलते हैं। मतलब कि जो अपना भोजन खुद बनाते हो या सिंथेसिस करके या फिर कैसे भी, उसको हम ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं। फॉर एग्जांपल ग्रीन प्लांट। अब हेटरोट्रॉफिक देख लेते हैं। Kind of nutrition in which an organism do not process the ability of by synthesis their own food, they depend on autotrophs for their food supply directly or indirectly.
जो ऑर्गेनिज्म अपने न्यूट्रिशन को प्राप्त करने की एबिलिटी नहीं रखते हैं, ना तो सिंथेसिस के द्वारा ना ही अदर प्रोसेस के, उसको हम हेटरोट्रॉफ्स बोलते हैं, जो कि डिपेंड होते हैं ऑटोट्रॉफ्स के ऊपर या फिर किसी भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वे में दूसरे एनिमल्स के ऊपर या फिर दूसरे प्लांट के ऊपर डिपेंड होते हैं, उसको हम हेटरोट्रॉपिक्स बोलते हैं। For example animal and fungi. So next है हमारा सी ओ टू एंड वाटर। तो सी ओ टू में क्या होगा, इंटर थ्रू द स्टोमेटा, जो सी ओ टू है हमारा वो स्टोमेटा के द्वारा अंदर इंटर कर जाएगा एंड ऑक्सीजन जो हमारी ओ टू ऑक्सीजन है उसको रिलीज कर देगा किसी भी प्रोडक्ट में स्टोमेटा ऑन लीफ, लीफ के स्टोमेटा से और जो हमारी ऑक्सीजन है वो पास हो जाएगी। वाटर, वाटर में हम किसी भी मिनरल को डिजोल्व करेंगे, जैसे नाइट्रोजन है, फॉस्फोरस है, जो कोई भी मिनरल हम उसमें डिजोल्व करेंगे तो वो क्या करेगा, रूट में जाके सोइल के अंदर जो है वो रूट में चला जाएगा। तो water plus dissolve mineral like nitrogen, phosphorus etcetera are taken up by the root from the soil. Next point है हमारा साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस, कि जो हमारी फोटोसिंथेसिस होती है उसकी साइट्स क्या होती हैं। क्लोरोप्लास्ट इन द लीफ, जो हमारी लीफ होती है उसमें क्लोरोप्लास्ट होता है और वो क्लोरोप्लास्ट में कंटेन होता है क्लोरोफिल, तो क्लोरोप्लास्ट कंटेन क्लोरोफिल, जो कि जिसको हम क्या बोलते हैं, ग्रीन पिगमेंट। जो हमारी लीफ होती है वो ग्रीन होती है ना, वो किसके कारण होती है, क्लोरोफिल के कारण होती है। मेन इवेंट्स ऑफ फोटोसिंथेसिस, जो हमारे फोटोसिंथेसिस होते हैं उसके मेन इवेंट्स क्या होते हैं। Absorption of light energy by chlorophyll, कि जो हमारी लाइट में एब्जॉर्प्शन होती है, सोखने की वो एनर्जी होती है, वो किसके उससे होती है, क्लोरोफिल से। तो conversion of light energy into chemical energy, जो हमारी कन्वर्जन लाइट एनर्जी होती है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, केमिकल एनर्जी में। और प्लस जो हमारी स्प्लिटिंग होती है वाटर की, मतलब जो हमारा वाटर उसमें टूट जाता है, जो वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं किसमें, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में। तो हमारे जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं वो किसमें टूट जाते हैं, या तो हाइड्रोजन में या ऑक्सीजन में। उसके बाद रिडक्शन होता है कार्बोहाइड्रेट्स का, तो reduction of C O two to carbohydrates. Next है हमारा स्टोमेटा। स्टोमेटा क्या होता है, tiny pores present on the surface on the leaves. जो हमारी लीव्स होती है उसके ऊपर जो टीनी टीनी पार्ट से प्रेजेंट होते हैं ना, छिद्र से, वो स्टोमेटा होते हैं। इसका फंक्शंस क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस, ये गैसेस को एक्सचेंज करते हैं ओ टू और सी ओ टू को। Lose large amount of water, जो हमारा पानी होता है उसको लार्ज अमाउंट में लॉस कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं वाटर वेपर्स को ड्यूरिंग ट्रांसपरेशंस, वा-, बाफ बन के ऊपर उड़ जाते हैं। तो ऐसे जो है हमारा लीव्स का जो वाटर है वो ख़त्म हो जाता है।
तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं स्टोमेटा का स्ट्रक्चर। जो ये बैलून शेप का स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, इसके अंदर एक बीन शेप्ड की लाइनिंग है। उस लाइनिंग को हम बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। इसके अंदर जो छोटे छोटे पोर्स हैं उसको हम क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं, और जो एक बड़ा सा पोर है उसको हम स्टोमेटल पोर्स बोलते हैं। तो ये ऑटोट्रॉफ्स में स्टोमेटा का स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट है हमारा हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। इसके थ्री पार्ट होते हैं, होलोजोइक, सेप्रोफेटिक और पैरासाइट्स। तो हम होलोजोइक को देख लेते हैं पहले। Animal take in solid food and break down inside the energy. इसमें जो एनिमल्स होते हैं वो अपने फूड को अपने अंदर ले लेते हैं और उसके बाद ब्रेक डाउन करते हैं। For example amoeba and animals. Saprophytic organism feed on dead decaying matter. जो ऑर्गेनिज्म होते हैं इसमें वो मरे हुए जीव जंतु या फिर डिकेइंग मैटर जो कि गले सड़ा पदार्थ है उसको लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल फंजाई। पैरासाइट्स, जो पैरासाइट्स होते हैं लिव लाइव इनसाइड और आउटसाइड अदर ऑर्गेनिज्म। ये जो पैरासाइट्स होते हैं ये अदर ऑर्गेनिज्म के अंदर भी और बाहर भी होस्ट रहते हैं और ड्राइव करते हैं अपने न्यूट्रिशन को। जैसे कि कुस्क्यूटा, ये एक प्लांट का नाम है जो कि पैरासाइट की तरह खून चूसता है। मतलब कोई भी अपना न्यूट्रिशन है बाहर से उस चीज़ को सोख लेता है। How do organism obtain their food? जो हम ऑर्गेनिज्म होते हैं हमारे वो अपने फूड को कैसे लेते हैं? यूनिसेलुलर, ये सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म होते हैं। Food is taken up through entire surface. ये अपने फूड को अपने अंदर ले लेते हैं सरफेस के अंदर। फॉर एग्जांपल अमीबा और पैरामीशियम। तो हम अमीबा की थ्योरी देख लेते हैं। हमने अमीबा का स्ट्रक्चर बना दिया है यहाँ पे, उसके अंदर देख लिया क्या क्या होता है। न्यूक्लियस होते हैं। हमने जो बाहर फूड डाला वो फूड पार्टिकल्स हो जाएगा। ये पिसुडापोडिया होता है और इसके अंदर फूड वैक्यूल्स होते हैं। तो ये न्यूट्रिशन है अमीबा का। तो जो हमारा अमीबा वो पिसुडोपोडिया हो गया, उसने अपने अंदर extension of cell membrane, capture food, take in food vacuoles, next digestion of food in food vacuoles and digest food and move to surface of cell and is throw out. कि जो हमारा अमीबा वो प्रोपोडिया होता है उसने अपने फूड को कैप्चर किया मटेरियल को, उसके बाद उसने उसे फूड वैक्यूल्स को अंदर ले लिया और उसका डाइजेशन किया। डाइजेशन के बाद जो अनडाइजेस्ट फूड बच गया उसको बाहर निकाल दिया। तो ये हमारा क्या था, न्यूट्रिशन था अमीबा का। तो अभी तक तो हमने अमीबा का न्यूट्रिशन पढ़ा था। नेक्स्ट हम पैरामीशियम का पढ़ते हैं। पैरामीशियम में एक सलाइवा प्रेजेंट होता है जो कि फूड को लेता है और एक स्पेसिफिक स्पॉट को रखता है। तो पैरामीशियम से cilia present in take in food and at a specific spot. इसके हम स्टेप देख लेते हैं कौन कौन से होते हैं। इगेशंस, डाइजेशंस, एब्जॉर्प्शंस, एसिमिलेशंस और इगेशंस। तो ये इसके फूड न्यूट्रिशन के पार्ट हैं। नेक्स्ट हम न्यूट्रिशन पढ़ते हैं ह्यूमन बींग्स का।
ना human digestion system comprise of alimentary canal and association digestive gland. कि हमारा जो ह्यूमन का डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो एलिमेंट्री कैनाल्स इससे एसोसिएशन करता है डाइजेस्टिव ग्लैंड तक। तो हम इसका देख लेते हैं न्यूट्रिशन ह्यूमन बीइंग का। सबसे पहले हम माउथ में लेते हैं टेक ऑफ वुल फूड, हमारे सारे जो फूड है वो हम उस माउथ में लेते हैं। उसके बाद टीथ जो कि चबाता है या ग्राइंडिंग काट देता है उस फूड को। उसके नेक्स्ट प्रोसेस है हमारी टंग जो कि रोलिंग करता है फूड की या टेस्टिंग करता है फूड की। Swallowing pushing down of the food, और वो पुश कर देता है उस फूड को नीचे की साइड। तो उसके नेक्स्ट पॉइंट है हमारा सलाइवरी ग्लैंड जो कि सिक्रेट करता है सलाइवा के साथ या मुकेश के साथ, उसको बिल्कुल बिचूर देता है, स्टार्च बना देता है सलाइवरी अमाइलेज के जो कि शुगर में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद आता है ओसोफेगस जो कि फूड को लेता है, taking food for from mouth to stomach by the peristaltic. तो नेक्स्ट आता है हमारा ओसोफेगस जो कि फूड को लेता है, taking food from mouth to stomach by the peristaltic movement, जो कि अपने फूड को अपने माउथ के द्वारा स्टमक में ले जाता है। Contraction and expansion of muscles of the oesophagus. Next point है हमारा stomach. Gastric gland secrete gastric juice, जो कि गैस्ट्रिक ग्लैंड से लेके सिक्रेट कर देता है उसको किसमें, गैस्ट्रिक जूस में। तो गैस्ट्रिक जूस के भी थ्री पॉइंट थ्री पार्ट होते हैं, पेप्सिन, एचसीएल और म्यूकस। जो हमारा पेप्सिन होता है उसमें जो हमारे एंजाइम होते हैं वो ब्रेक डाउन हो जाते हैं प्रोटीन के अंदर। एचसीएल जो होता है हमारा वो मेक मीडियम एसिडिक होता है, और जो म्यूकस होता है उसमें जो प्रोटेक्ट करता है हमारे अंदर की लाइनिंग को, स्टमक जो होता है हमारा उसकी स्टमक के अंदर की लाइनिंग जो होती है उसको प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन्स। उसके बाद जो हमारा फूड है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। उसके भी थ्री पार्ट होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और प्रोटीन। जो हमारा कार्बोहाइड्रेट्स है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। जो हमारा फैट्स होते हैं वो फैटी एसिड और ग्लाइसिन में प्रेजेंट हो जाता है। जो हमारा प्रोटीन होता है वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद हमारा फूड नेक्स्ट पॉइंट में जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, जो कि विलाई के रूप में एक विलाई स्ट्रक्चर बना लेती है। Help in absorption of food into the blood, जो कि हमारे फूड को एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है किसके अंदर, खून के अंदर, जो कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शन इसका स्ट्रक्चर होता है। नेक्स्ट प्रोसेस है हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन, जो रिसीव करती है उस सेक्रेशन फूड को किस किस दो पार्ट में, लीवर में और पेनक्रीज में। जो हमारी लीवर में होती है वो बाइल जूस के रूप में कन्वर्ट हो जाती है, एक लार्ज फैट ग्लोब्यूल्स होता है, गुब्बारे की शेप का एक स्ट्रक्चर होता है, उसमें हमारा फ़ूड आ जाता है और वो स्मॉल फैट ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट कर देता है। उसके बाद हमारा पेनक्रियाज जूस बन जाता है हमारे फ़ूड का। इसके भी टू पार्ट होते हैं, ट्राइप्सिन और लिपेज। जो हमारा ट्राइप्सिन होता है वो प्रोटीन और पेप्टोन में कन्वर्ट कर देता है फ़ूड को, और जो लाइपेज होता है वो हमारे फैट और ग्लाइस ग्लाइसरोल में कन्वर्ट कर देता है। और इसके बाद हमारा जो फ़ूड होता है वो इम्यूनाइजेशन, और इस प्रोसेस में जो हमारा फ़ूड है वो इमुलिसिफिकेशन हो जाता है। इमुलिफिकेशन क्या होता है कि जो हमारा फ़ूड होता है वो लार्ज फैट ग्लोब्यूल से स्मॉल फैट ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट हो जाता है, किसके द्वारा? बाइल जूस के द्वारा। तो ये हमारा क्या है? इमुलिफिकेशन है। नेक्स्ट प्रोसेस है हमारी लार्ज इंटेस्टाइन। इसमें जो हमारा फूड है वो एब्जॉर्ब हो जाता है एक्सेस ऑफ वाटर, वाटर के रूप में। The rest of the material is remove from the body by the anus. और जो हमारा डाइजेस्ट मटेरियल बच जाता है इसमें जो बिल्कुल एंड में वो रिमूव कर देता है किसके द्वारा? एनस के द्वारा, जिसको हम गैसेस बोलते हैं। तो ये स्ट्रक्चर है हमारा, ये सारा न्यूट्रिशन था ह्यूमन का। तो ये मैं दिखा देती हूँ थोड़ा बड़ा करके। तो ये है हमारा जो पूरी ह्यूमन बॉडी है उसमें सारा न्यूट्रिशन फूड के पूरी प्रोसेस है। ये ओरल कैविटी है, ये टंग है, स्लाई स्लाइवरी ग्लैंड है, पेनक्रीज है, ओसोफेगस है, लीवर है, गल ब्लैडर है, पेनक्रीज, ये सारे stomach, colon, small intestine, large intestine, rectum, anus, ये सारा है। तो ये आप देख लेना, ये सारा न्यूट्रिशन है हमारे ह्यूमन बींग्स का। सो नेक्स्ट पढ़ते हैं हम रेस्पिरेशन। हमारा रेस्पिरेशन जो है वो कैसे इन्वॉल्व होता है ह्यूमन बॉडी में। तो इसका फर्स्ट पॉइंट है गैसियस एक्सचेंज। जो हमारी ह्यूमन बॉडी होती है वो हमारे गैस को एक्सचेंज करती रहती है। Intake of oxygen from the atmosphere and release of C O two breathing, कि जो हमारी ह्यूमन बॉडी है वो ऑक्सीजन को तो लेती है एटमॉस्फेयर से और उस पर सी ओ टू छोड़ देती है, कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि ब्रेथिंग इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा break down of simple food in order to release energy inside the cell, कि जो हमारा सिंपल फूड होता है उसको ब्रेक डाउन कर लेते हैं और उससे जो एनर्जी होती है वो इनसाइड द सेल एनर्जी ले लेते हैं, जिसको हम सेलुलर रेस्पिरेशन बोलते हैं। Break down of glucose by the various pathway, कि जो हमारा ग्लूकोज होता है हम उसको अलग अलग तरीके से ब्रेक डाउन कर सकते हैं। जो ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या हमारा C six H twelve O six.
इसमें साइटोप्लाज्म होता है हमारा, तो इसके दो में कन्वर्ट हो जाता है हमारा फूड ग्लूकोज में, एक तो पायरुविक एसिड में और एक एनर्जी में। जो पायरुविक एसिड होता है उसमें एब्सेंस होती है ऑक्सीजन, और जो एनर्जी होती है हमारी उसमें प्रेजेंस होती है ऑक्सीजन। माइटोकॉन्ड्रिया इसका एग्जाम्पल है। और इस पर जो हमारी इनसफिशिएंट ऑक्सीजन होती है वो मसल्स के रूप में भी होती है। तो इसके दो पार्ट हो जाएंगे जब हमारी ऑक्सीजन प्रेजेंट होगी, तो लैक्टिक एसिड और CO2। तो जो हमारा लैक्टिक एसिड है उस पर एनर्जी प्लस होगी और CO2 में जो हमारा वाटर एंड एनर्जी दोनों प्लस होगी। तो जो हमारा पायरुविक एसिड है उसके भी दो पार्ट हो गए ना, एक में ऑक्सीजन प्रेजेंट होगी और एक में नहीं होगी। तो जिसमें एबसेंट होगा ऑक्सीजन उसके भी क्या होगा, उसमें इथेनॉल होगा, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी होगा और एनर्जी होगी। तो इसमें फर्मेंटेशन बन जाएगा इसका पॉइंट। तो इसमें फर्मेंटेशन में क्या होगा, process of conversion of pyruvic acid into ethanol. इस प्रोसेस में जो हमारा पायरुविक एसिड होगा वो इथेनॉल में कन्वर्ट हो जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड में एंड एनर्जी में, किसके द्वारा, यीस्ट के द्वारा। और जो हमारी जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होगी उसमें एक्यूमुलेशन होगा। तो एक्यूमुलेशन में क्या होगा, एक्यूमुलेशन में of lactic acid causes muscles fatigueness, it's occur after the rigorous exercise. इसमें जो हमारा फूड होगा वो मसल्स की उसमें होगा, एक्यूमुलेट कर लेगा लैक्टिक एसिड से, और जो हमारा एक्सरसाइज रिगोरियस एक्सरसाइज में प्रेजेंट होगा। तो हमारे जो रेस्पिरेशन है उसके भी दो पार्ट होते हैं, एरोबिक और एनारोबिक। जो एरोबिक होगा उसके पॉइंट्स देख लेते हैं हम। Take place in the presence of oxygen, इसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होगी। एनारोबिक में जो हमारी ऑक्सीजन है वो एब्सेंट होगी। Take place in the absence of oxygen. Next point है हमारा अकर इन माइटोकॉन्ड्रिया, इसमें जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया होगा वो प्रेजेंट होगा, और जो हमारा एनारोबिक होगा उसमें हमारा क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होगा। नेक्स्ट पॉइंट है end product are C O two and H two O. इसमें हमारा जो एंड प्रोडक्ट मिलता है हमें वो C O two and H two O मिलता है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड या वाटर। और इसमें end product are alcohol and lactic acid. और इसका हमारा एनारोबिक का जो होता है एंड, एंड प्रोडक्ट अल्कोहल और लैक्टिक एसिड होता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा more amount of energy is release. जो एरोबिक होता है हमारा वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में एनर्जी रिलीज करता है, और जो एनारोबिक होता है वो less amount of energy is release, बहुत ही कम मात्रा में जो है एनर्जी वो रिलीज करता है। सो हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का। तो passage of air through the respiratory system, सबसे पहले हम जो है अपने रेस्पिरेटरी में हवा के द्वारा लेते हैं। तो देख लेते हैं ये स्ट्रक्चर है। सबसे पहले हम नोस्ट्रिल अपने नाक से सांस लेते हैं, उसके बाद वो नेसल पैसेज में जाता है, नेक्स्ट वो नेसल कैविटी में जाता है, फिर फेरनेक्स में, फिर लार्नेक्स में, फिर ट्रैकिया, ब्रोंची और नेक्स्ट लंग्स और नेक्स्ट ब्रोन <clears throat> ब्रोनकोल ब्रोंचोइल्स एंड नेक्स्ट एल्वोलर। तो हम हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का वो पूरा प्रोसेस देख लेते हैं, कैसे लेते हैं हम, कैसे करते हैं रेस्पिरेशन। तो passage of air through the respiratory system, हम अपने रेस्पिरे जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है वो एयर के द्वारा लेते हैं। तो सबसे पहले हम नॉस्ट्रिल नाक में सांस लेते हैं, उसके बाद वो नेसल पैसेज में जाता है, उसके बाद नेसल कैविटी में जाता है, नेक्स्ट पैरनेक्स में जाता है, फिर लैरनेक्स में जाता है, फिर ट्रैकिया, फिर ब्रोंची, नेक्स्ट लंग्स और नेक्स्ट ब्रोंचियोल्स और नेक्स्ट एल्वियोलर और उसके बाद ब्लड कैपिलरीज। इस तरह से हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो प्रोसेस करता है। ये स्ट्रक्चर है, थोड़ा बड़ा करके दिखा देती हूँ मैं। इसमें भी सारी चीज़ बता रखी है कि ये हमारा सबसे ऊपर नेसल पैसेज है, फिर माउथ कैविटी है, उसके बाद फेरनेक्स है, लैरनेक्स है, ट्रैकिया है, रिंग ऑफ कार्टिलेज है, ब्रोंची है, एफिफेगस, लंग्स, हार्ट और डायफ्राम। तो ये सारा हमारा ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का डायग्राम है। तो इस तरह से ये पूरी प्रोसेस है हमारी रेस्पिरेटरी की। ये ब्रांच होती है और ये एल्वियोलाई होती है जिसे हम सांस लेते हैं। तो इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं हम सांस का। तो मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग ये दो टाइप में होता है, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन। तो इनहेलेशन में जो सांस लेते हैं और एक्स में हम छोड़ते हैं। तो इनहेलेशन में देख लेते हैं, during inhalation the thoracic cavity, जो हम हमारा सांस लेते हैं, रेस्पिरेट करते हैं, वो थोरेसिक कैविटी के द्वारा लेते हैं, चेस्ट कैविटी के द्वारा वो एक्सपेंड एक्सपेंड हो जाती है जब हम सांस लेते हैं अंदर, सिकुड़ जाती है। एंड रिब्स लिफ्ट अप, उसके बाद हम रिब्स में लिफ्ट कर लेते हैं उसको। फिर diaphragm become flat in shape, जो फिर उसके बाद डायफ्राम में आ जाता है जो कि फ्लैट शेप में होता है। Volume of lungs increase and air enter the lungs, उसके बाद जो हमारी लंग्स की वॉल्यूम होती है वो इंक्रीज हो जाती है और एयर में इंटर कर जाती है। तो इनहेलेशन की प्रोसेस थी हमारी। अब एक्सहेलेशन की प्रोसेस देख लेते हैं। थोरेसिक कैविटी कॉन्टैक्ट्स, वो थोरेसिक कैविटी के कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं। रिब्स मूव डाउनवर्ड, जो हमारे रिब्स होते हैं वो नीचे की तरफ डाउनवर्ड हो जाते हैं। Next diaphragm become down dome shape, जो हमारा डायफ्राम से होता है वो डम शेप में हो जाता है। Volume of lungs decrease and Air exit from the lungs, जो हमारा वॉल्यूम है लंग्स का वो डिक्रीज हो जाता है और एयर में एग्जिस्ट हो जाता है, बाहर निकल जाता है लंग्स के द्वारा। तो ये हमारा था रेस्पिरेटरी सिस्टम का, ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का मैकेनिज्म और प्रोसेस। सो ये है हमारे डायग्राम ब्रीथिंग मैकेनिज्म के, इनहेलेशन का और एक्सहेलेशन का, सांस लेने और छोड़ने का। ये कंप्लीट दिखा रखे हैं मैंने, ये देख लो। एक एक करके भी मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देती हूँ। ये air rushing into the lungs है, जब हम सांस लेते हैं लंग्स में। ये पार्ट दिखा रखे हैं, कौन सा ट्रैकिया है, रिब्स है, राइज है, रिब्स है, कौन सा डायफ्राम है, डायफ्राम में कौन सा है, कॉन्ट्रैक्टेड मसल डायफ्राम्स है। और ये एक्सहेलेशन का है, जहाँ पे हम लंग्स सांस छोड़ते हैं। Air out from the lungs, ventral column, ribs return to normal position, relax muscles, diaphragms. तो ये मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग के डायग्राम है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा exchange of gaseous between alveoli, blood and tissue, कि जो हम गैसियस है वो एक्सचेंज करते हैं किस किस से, एल्वियोलस से, ब्लड से और टिश्यू से। तो इसका एक पूरा प्रोसेस है, वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम एयर, एयर में लेंगे रिच इन ऑक्सीजन, जिसमें ऑक्सीजन ज़्यादा होगी एल्वियोलाई में। उसके बाद वो ब्लड में चली जाएगी थ्रू द ब्लड वेसल्स से। नेक्स्ट हमारी जो ऑक्सीजन वो बाइंड हो जाएगी हीमोग्लोबिन इन आरबीसी में। नेक्स्ट हमारी जो ऑक्सीजन है वो रिलीज हो जाएगी टिश्यू में। फिर वो carbon dioxide dissolve in blood में और ब्लड वेसल्स इन एल्वियोलाई में। फिर हमारी जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो रिलीज हो जाएगी एल्वियोलर सेक में, और उसके बाद जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड है वो सेंड हो जाएगी नोस्ट्रिल और नोस्ट्रिल से फ्रॉम टिश्यू। तो ये हमारी एक जो प्रोसेस है पूरी गैसियस एक्सचेंज की, कहाँ से कहाँ जाती है, एल्वियोलाई से ब्लड टिश्यू जो, तो ये हम देख ली है हमने। उसके बाद आता है टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म। ये क्या होते हैं, use autotrophic oxygen from respiration, जो ऑटोट्रॉफिक में ऑक्सीजन का यूज करते हैं रेस्पिरेशन में। उसके बाद है एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म, जो कि डिजोल्व करते हैं ऑक्सीजन को फ्रॉम रेस्पिरेशन में। और टेरेस्ट्रियल में क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को रेस्पिरेशन करते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा रेस्पिरेशन इन प्लांट। प्लांट में रेस्पिरेशन कैसे होता है? Respiration in plant in simpler than the respiration in animal. जो हमारा प्लांट का रेस्पिरेशन होता है वो सिंपल होता है किसके, एनिमल के अकॉर्डिंग। तो गैसियस एक्सचेंज देख लेते हैं हम कैसे कैसे होता है। सबसे पहले स्टमक इन लीव्स, जो पत्तियाँ होती है हमारी उसका स्टोमेटा में सो फर्स्ट पॉइंट हम देख लेते हैं स्टोमेटा इन लीव्स। सबसे पहले जो हमारा रेस्पिरेशन का पार्ट है वो स्टोमेटा होता है, उसके बाद लेंटिकल्स इन स्टेम, स्टेम में लेंटिकल्स होते हैं और then germinal surface of the root, root की जर्नल सरफेस होते हैं। तो ये हमारा रेस्पिरेशन के पार्ट है किसके, प्लांट के। सो सेकंड आती है हमारी लाइफ प्रोसेस सेकंड। इसमें क्या होता है, इसमें एक्सक्रीशन और ट्रांसपिरेशन होते हैं। तो इसके हम पॉइंट पढ़ लेते हैं। Human being like other multicellular organism need regular supply of food, oxygen etcetera. कि जो हमारा ह्यूमन बींग्स होते हैं उससे वो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, उसको कुछ चीज़ों की रेगुलर ज़रूरत होती है जैसे फूड की, ऑक्सीजन की। This function is perform by the circulatory system और इसके जो फंक्शंस परफॉर्म होते हैं वो सर्कुलेटरी सिस्टम और ट्रांसपोर्ट सिस्टम से होते हैं। Circulatory system in human being consist of, जो हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो तीन टाइप में, तीन पार्ट में कंसिस्ट होता है। ये पंपिंग ऑर्गन, ब्लड वेसल्स और सर्कुलेटरी मीडियम। जो पंपिंग ऑर्गन होता है उसका एग्जांपल हार्ट होता है और जो ब्लड वेसल्स होते हैं उसमें आर्टरीज और वीन्स होती है और जो सर्कुलेटरी मीडियम होता है उसमें ब्लड और लिम्स होते हैं। तो हम इसके एक पूरे प्रोसेस देख लेते हैं। सबसे पहले हमारा जो ऑक्सीजन होती है वो डीऑक्सीजनेट ब्लड होता है, वो उसके बाद वेना केवा से होते हुए राइट आर्टेरियम में जाता है जो कि रिलैक्स्ड होता है। उसके बाद वो राइट आर्टेरियम से कॉन्ट्रैक्ट्स में हो जाता है। उसके बाद वो राइट वेंट्रिकल रिलैक्स्ड हो जाता है, मतलब राइट वेंट्रिकल में जाके रिलैक्स्ड हो जाता है। उसके बाद वो राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट्स में आता है। नेक्स्ट वो लंग्स में जाता है, लंग्स के बाद वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड बन जाता है। उसके बाद वो लेफ्ट आर्टेनम में जाता है और वहाँ जाके रिलैक्स्ड हो जाता है। उसके बाद लेफ्ट आर्टेनम में जाता है जिसको कॉन्ट्रैक्ट्स हो जाते हैं। नेक्स्ट लेफ्ट वेंट्रिकल में जाके फिर से रिलैक्स्ड हो जाता है, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्ट्स हो जाते हैं और फिर आर्टरीज के द्वारा होते हुए बॉडी पार्ट्स में सप्लाई हो जाता है और फिर से वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। इस तरह से पूरी प्रोसेस चलती है हमारी, जो कि हमारी सर्कुलेटरी सिस्टम का पार्ट है। ये पूरा डायग्राम भी है सर्कुलेटरी सिस्टम का, ये मैं आपको बड़ा करके दिखा देती हूँ। ये आर्टरीज हैं सारी, vena cava, pulmonary arteries, pulmonary veins, left atrium, left atrium, left ventriculum, right atrium, vena cava from the lower body, right ventriculum, septum जो कि डिवाइडिंग वॉल्स हैं। तो ये सारा हमारा जो ब्लड है वो सप्लायर है। यहाँ से ये सारी वेंस और ये दिखा रखी हैं। तो होप सो आपको अच्छे से दिख रहा होगा।
नेक्स्ट हम पढ़ते हैं ब्लड। अब हम सारा ब्लड का पढ़ेंगे, जैसे हमने पीछे सर्कुलेटरी सिस्टम का पढ़ा। ब्लड जो होता है वो फ्लैट कनेक्टिव टिश्यू होता है। इसके दो पार्ट होते हैं, सॉलिड कंपोनेंट और लिक्विड कंपोनेंट। जो सॉलिड कंपोनेंट होता है वो ब्लड कॉर्पसल्स होता है और जो लिक्विड होता है उसमें प्लाज्मा होता है। जो सॉलिड कंपोनेंट होते हैं उसके थ्री पार्ट होते हैं, आरबीसी ब्लड, ब्लड प्लेटलेट्स और डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड सेल, और आरबीसी का मतलब होता है रेड ब्लड सेल। तो हम देख लेते हैं आरबीसी को। इसमें कैरी होती है रिस्पेक्ट गैस ओ टू और सी ओ टू दोनों, और कंटेन होता है हीमोग्लोबिन जो कि रेड कलर में होता है। नेक्स्ट जो ब्लड प्लेटलेट्स है हमारी वो हेल्प करती है ब्लड क्लोथिंग में, जब खून जब जम जाता है उसमें हेल्प करती है। डब्ल्यू बी सी जो है हमारी वो प्रोवाइड होता है body defence by the engulfing the germ cells producing the antibodies. जो हमारा W B C white blood cell होता है वो बॉडी को डिफेंस करता है और एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है। लिक्विड कंपोनेंट जो है जिसमें हमारा प्लाज्मा होता है वो एक येलो कलर का होता है फ्लूइड, इसमें 90% वाटर होता है और 10% ऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं, जैसे कि प्लाज्मा है, प्रोटीन है, एल्ब्यूम है, ग्लोबुलिन है, इनऑर्गेनिक मिनरल आयंस हैं। ये सारे लिक्विड कंपोनेंट्स में होते हैं। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लिम्स। ये येलोइश फ्लूइड होता है, जिस yellowish fluid escape from the blood capillaries into the intercellular space contain less protein than blood. ये जो लिम्स होते हैं हमारा वो येलो कलर का होता है और ये ब्लड और कैपिलरी और के पास स्थित होते हैं जो कि इंटरसेलुलर स्पेस में कंटेन हो जाते हैं। लेस प्रोटीन होता है इसमें, किससे? देन ब्लड, ब्लड से, ब्लड से लेस प्रोटीन मिलता है इसमें। लिम्फ जो है फ्लो करता है टिश्यू टू हार्ट। जो हमारा लिम्फ होता है वो टिश्यू से हार्ट में फ्लो करता है, जो कि transpiration and destroying germs assisting करता है, असिस्टिंग। इसके बाद आता है ब्लड वेसल्स। ये भी दो टाइप होते हैं, आर्टरीज और वेंस। जो आर्टरीज होती हैं उसमें कैरी करते हैं हम ऑक्सीजनेटेड ब्लड को, और जो वेंस होते हैं उसमें हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करते हैं। तो हम पढ़ लेते हैं। Carry oxygenated blood from the heart to body part except pulmonary arteries. की जो आर्टरीज होती है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं, बट किसको छोड़ के? पल्मोनरी आर्टरी को छोड़ के। जो वीन्स होती है हमारी वो कैरी ऑक्सी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं body part to heart except pulmonary veins. किसको छोड़ के? पल्मोनरी वीन्स को छोड़ के। सेकंड पार्ट पॉइंट है हमारा also called the distributing vessels. इसमें जो हमारी वेसल्स होते हैं वो डिस्ट्रीब्यूटिंग होती हैं।
और जो हमारा वेंस है उसको हम क्या बोलते हैं, कलेक्टिंग वेसल्स भी बोलते हैं और इसको हम डिस्ट्रीब्यूटिंग वेसल्स बोलते हैं। थर्ड है हमारा थिक और इलास्टिक। ये हमारे जो आर्टरीज होती हैं ये थिक होती हैं और इलास्टिक होती हैं, मतलब बहुत ही तोड़ने मोड़ने में बहुत ईजी होती हैं। और जो वेन्स होती है हमारे वो थिन और लेस इलास्टिक होती है, इसमें थोड़ा हार्डनेस होती है और थिन भी होती है। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ट्रांसपिरेशन इन प्लांट। जो हमारी प्ला, प्लांट होता है उसमें ट्रांसपिरेशन कैसे होता है, इसमें दो मेन कंडक्टिंग पाथवे होते हैं, एक जाइलम और एक फ्लोएम। जो जाइलम होता है वो हमारा कैरी करता है, carry water mineral from the root to other part of the plant. जो हमारा जाइलम होता है वो वाटर और मिनरल्स को कैरी करता है, कैसे, प्लांट के अदर रूट से या अदर अदर पार्ट से। जो हमारा फ्लोएम होता है वो कैरी करता है product of the photosynthesis from leaves to the other part of the plant. वो तो वाटर और मिनरल्स को कैरी करता है, ये फोटोसिंथेसिस को कैरी करता है किसी लीव्स से या अदर पार्ट से। जो जाइलम है हमारा उसमें एनर्जी यूज नहीं होती, जो फ्लोएम है हमारा उसमें एनर्जी यूज होती है फ्रॉम एटीपी। नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो ट्रांसपीरेशन है, transpiration is the process of loss of water as vapour from the aerial part aerial parts of the plant. कि जो हमारा प्लांट का एरियल पार्ट होता है उसमें जो हमारा वाटर होता है वो भाप बन के उड़ जाता है, इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपीरेशन प्रोसेस बोलते हैं। इसके फंक्शंस क्या होते हैं, absorption and upward movement of water and mineral by the creating pull. कि जब हमारा एब्जॉर्प्शन होता है प्लांट में तो हमारी जो मूवमेंट होती है प्लांट की या प्लांट में वाटर की वो ऊपर की साइड होती है वाटर और मिनरल्स की, जो कि क्रिएटिंग करते हैं pull. Help in temperature regulation in plant. जो हमारा टेम्परेचर होता है वो प्लांट में रेगुलेशन हो में हेल्प करता है। जो हमारा टेम्परेचर है वो रेगुलेशन में हेल्प, हमारे प्लांट में जो टेम्परेचर वो हेल्प करता है रेगुलेशन। नेक्स्ट है हमारा transport of food from leaves. जो हमारा फूड है वो ट्रांसपोर्ट हो जाता है लीव्स में to different part of the plant is called translocation, या फिर डिफरेंट पार्ट्स में जो कि हम बोलते हैं ट्रांसलोकेशंस। इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है एक्सक्रेशन। अब तक हमने क्या क्या पढ़ा है, रेस्पिरेशन पढ़ा है, ब्रीथिंग पढ़ा है, उसके मैकेनिज्म्स पढ़े हैं। अब हम पढ़ेंगे excretions. The process of the removal of the harmful metabolism waste from the body. इस प्रोसेस में हमारे जो हार्मफुल मेटाबॉलिज्म्स होते हैं या जो हमारा गंदा वेस्ट होता है वो बॉडी से हम बाहर निकालते हैं, उसको बोलते हैं हम excretion. Excretory system of human being included. जो हमारा एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है उसमें क्या क्या पार्ट इंक्लूडेड होते हैं वो हम देख लेते हैं। एक पेयर होता है किडनी का, एक यूरिनरी ब्लैडर का, एक पेयर होता है यूरेथ्रा का और एक पेयर होता है यूट्रस का।
तो ये स्ट्रक्चर है, ये मैं आपको थोड़ा बड़ा करके दिखा देती हूँ। ये हमारा <clears throat> एक्सक्रेशन का स्ट्रक्चर है। इसमें ये किडनी का पेड़ ये है, रेनल आर्टरीज है इसमें, रेनल वीन्स है, एड्रेनल ग्लैंड है, ये किडनी होगी, ये आर्टर हो गया, ये vena cava, uterus, urinary bladder, urethra और यूरिनरी ओपनिंग। तो ये सारा स्ट्रक्चर है। इसके बाद हम इसका पढ़ते हैं। Urinary product in the kidney pass through the uterus into the urinary bladder where it is store until it is release through the urethra. So इसमें क्या कहा गया कि जो हमारा यूरिन होता है वो किडनी से पास होता है, उसके बाद वो किडनी से पास होकर यूट्रस में जाता है, यूट्रस के बाद वो यूरिनरी ब्लैडर में जाता है और उसमें स्टोर होकर के यूथेरिया के साथ प्रोसेस से ओपनिंग से वो बाहर निकल जाता है। नेक्स्ट है हमारा the purpose of making urine is filter out waste product from the blood, कि जो हमारा यूरिन बनने का जो पर्पज़ है वो है हमारा वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालना ब्लड से। For example urea which is produce in the liver, जो हमारा यूरिया होता है वो प्रोड्यूस्ड हो जाता है लीवर में। नेक्स्ट है each kidney has large number of filtration unit called the neuro nephrons, कि जो हमारी किडनी होती है वो लार्ज नंबर में फिल्ट्रेशन करती है जिसको हम न्यूफ्रॉन्स बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा जो यूरिन होता है वो फॉर्मेशन करता है इन्वॉल्व थ्री स्टेप में। थ्री स्टेप में जो हमारा यूरिन है वो फॉर्मेशन करता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन और सेक्रेशन। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन को, जिसमें हम nitrogenous waste, glucose, water, amino acid filter from the blood into the Bowman capsules of the nephrons. ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में क्या होता है, नाइट्रोजन जो नाइट्रोजन वेस्ट होता है, ग्लूकोज, वाटर, अमीनो एसिड, इन सब का फिल्टर होता है ब्लड से, किसमें, बोमन कैप्सूल में, जिसको हम न्यूफ्रॉन्स बोलते हैं। नेक्स्ट है ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन, इसमें जो यूजफुल सब्सटेंस होते हैं उसका फिल्ट्रेशन होता है, रीएब्जॉर्ब होता है दोबारा से, मतलब जो पहले एब्जॉर्ब हो चुके हैं उसको हम रीएब्जॉर्ब करते हैं बैक बाय द किससे, कैपिलरीज सराउंडिंग ना न्यूफ्रॉन से, न्यूफ्रॉन के पास जो कैपिलरीज होती है उनमें से। उसके बाद आता है सेक्रेशन एक्स्ट्रा, इसमें जो वाटर होते हैं, साल्ट होते हैं, वो सीक्रेट कर देते हैं एक ट्यूबल्स में जो कि ओपन होता है कलेक्टिंग डक्ट में जाके, और उसके बाद वो यूटेरस में आ जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा हीमोडायलिसिस। ये क्या होता है, the process of the purifying blood by an artificial Kidney, it is meant for the kidney failure patients. इसमें क्या कहा कि जो हमारा ब्लड है वो प्यूरिफाई करते हैं हम किडनी से, आर्टिफिशियल किडनी से, जिसको हम किडनी फेलियर पेशेंट्स बोलते हैं। एक्सक्रेशन इन प्लांट, प्लांट में एक्सक्रेशन कैसे होता है? जो हमारी ऑक्सीजन होती है, C O T carbon, carbon dioxide होती है और वाटर होता है, वो थ्रू स्टोमेटा से ट्रांसपीरेशन होता है, मतलब भाप बन के उड़ जाता है। अदर वेस्ट में भी स्टोर इन लीव्स, जो अदर वेस्ट होता है वो स्टोर होता है पत्तों में, लीव्स में, बार्क में, which fall off from the plant, और जो कि नीचे गिर जाता है प्लांट से। Plant excrete some waste into the soil around them, जो हमारा प्लांट एक्सक्रीट करता है वेस्ट को वो सोइल के, के ऊपर गिर जाता है आसपास। तो गम्स, रेसिन्स ये जो होते हैं ओल्ड जाइलम होते हैं। Some metabolic waste in the form of crystal of calcium oxalates in the leaves of colocasia of stem of jemicand. कि ये कुछ मेटाबॉलिज्म वेस्ट होते हैं हमारे जो कि क्रिस्टल ऑफ कैल्शियम ऑक्सलेट होते हैं जो पत्तियों में पाया जाता है और कोलोकेसिया ऑन स्टेम में पाया जाता है, जो इसको हम जेमिकांड्स बोलते हैं। तो ये हमारे कुछ मेटाबॉलिज्म वेस्ट हैं। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो जाता है एक्सक्रीशन ह्यूमंस का और प्लांट्स का। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को। Thank you. So next है हमारा ऑटोट्रॉफ न्यूट्रिशन। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन क्या होता है? The organism which carry out autotroph nutrition are called autotrophs. जो ऑर्गेनिज्म अपने आप अपना भोजन बनाते हैं या न्यूट्रिशन लेते हैं उसको हम ऑटोट्रॉफ्स बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल ग्रीन प्लांट। इसकी हम एक इक्वेशन देख लेते हैं। सबसे पहले हमने ऑटोट्रॉफ्स कोई भी ऑर्गेनिज्म लिया, उसको यूज किया, वो सबसे पहले कहाँ से भोजन लेगा? सिंपल इनऑर्गेनिक मटेरियल से। उसके बाद वो कन्वर्ट कर देगा किसमें? Complex high energy molecules carbohydrates में। Autotrophic nutrition is fulfilled by the process by which autotrophs take in CO2 and H2 and convert into the carbohydrates. कोई भी ऑटोट्रॉफ न्यूट्रिशन है, कोई भी ऑर्गेनिज्म है जो ऑटोट्रॉफ न्यूट्रिशन बनाएगा तो उस अपनी प्रोसेस में CO2, carbon dioxide और वाटर लेकर कन्वर्ट कर देगा कार्बोहाइड्रेट्स में, मतलब ग्लूकोज में। किसकी प्रेजेंस में? क्लोरोफिल और सनलाइट में, जिसको हम फोटोसिंथेसिस बोलेंगे। एक इक्वेशन देख लेते हैं इसकी हम। हमने कार्बन डाइऑक्साइड लिए छः, उसके बाद ट्वेल्व मॉलिक्यूल्स लिए वाटर के, तो six C O two plus twelve H two O, और सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में रिएक्शन कराई तो हमें क्या मिला? C six H twelve O six plus six O two plus six H two O, मतलब हमें क्या मिल गया? ग्लूकोज मिल गया। बना लिया ना उसने अपना न्यूट्रिशन। तो इस तरह से ये ऑटोट्रॉफ न्यूट्रिशन हो गया।
उसके बाद आता है रॉ मटेरियल फ्रॉम फोटोसिंथेसिस, कि जो हमारा रॉ मटेरियल है उसका हम फोटोसिंथेसिस कैसे करते हैं। सनलाइट से करते हैं, क्लोरोफिल से करते हैं, सी ओ टू से और वाटर से। तो सबसे पहले सनलाइट से तो हम सीधा सिंथेसिस कर लेते हैं। उसके बाद आता है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल में हम सनलाइट एब्जॉर्ब कर लेते हैं क्लोरोफिल में।